नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त PRATEEK SHARMA कॉमन मैन। आज 2 दिसंबर 2024 है और दोस्तों मैं आ गया था कल रात को हम सफ़र ट्रेन से सफ़र करके अपने घर अजमेर, और रात को आराम से नींद निकाली, काफ़ी थकान हो गई थी। और उसके बाद सुबह बच्चे को स्कूल छोड़ा, बच्चे को स्कूल से ले आया, अभी ट्यूशन छोड़ के आ गया, होटल जाके आ गया, सारे काम निपटा लिए। और अभी शाम को और काम है जो मैं फटाफट सारे निपटा लूँगा। अभी हमारे दिनेश जी हैं पाली से, राजस्थान से ही, उनका फ़ोन आया था, उनकी थोड़ी तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो हो सकता है उनके साथ मुझे वापस जाना पड़े। वो कह रहे हैं कि आप भी चलिए, तो देखते हैं, हम कोशिश कर रहे हैं, अभी टिकट्स नहीं मिल रही है तो वो टिकट कर रहे हैं, अगर टिकट हो गई तो मैं वापस शायद जा सकता हूँ दिल्ली। इसके अलावा दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं kegel exercise पे। आप kegel exercise के लिए कह रहे थे kegel exercise का वीडियो बनाइए, तो देखिए kegel exercise में बेसिकली करना क्या होता है, जो यूँ समझिए कि हिप्स, जो हमारे हिप्स हैं, जो एरिया है, बम का एरिया है, उसको ना टाइट करना होता है, अंदर की तरफ खींच के टाइट करना होता है और 5 काउंट करना करता है। जैसे सपोज करिए बैठे बैठे भी कर सकते हैं, खड़े होके भी कर सकते हैं, लेटे लेटे भी कर सकते हैं। ये मैंने टाइट करी मेरी जगह, अब गिनती करेंगे 1 2 3 4 5, छोड़ दी। ये एक बार हुई, ऐसी आपको दिन में 200 बार करनी है। जी हाँ, 200 बार करनी है, 50-50 करके करिए, काउंटिंग करिए, 1 2 3 4 5, फटाफट छोड़ दीजिए, एक बार हो गई। इस हिसाब से 50-50 करके या 100-100 करके इसको 200 बार करनी है। और अच्छे से और एग्जांपल देता हूँ मैं आपको। सपोज करिए कि आप पुलिस स्टेशन में खड़े हैं और आपके डंडा पड़ने वाला है, तो जैसे हम टाइट कर लेते हैं ना, तो उस हिसाब से उस जगह को टाइट करनी है। आप कोशिश करिए, हो जाएगी, सांस नहीं रोकनी है, नॉर्मली है, नॉर्मली उस एरिया को टाइट करना है, जो हमारा बम्प का एरिया है उसको टाइट करना है एकदम। जो मसल्स है वो एकदम ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होगी और फिर रिलैक्स हो जाएगी, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स, तो उसको टाइट करनी है। टाइट करेंगे आप तो उससे आपकी जो स्पिंचर की मसल्स की पावर है वो बढ़ जाएगी। तो ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अच्छा, करनी कब है आपका क्वेश्चन आएगा कमेंट में, तो मैं आपको बता देता हूँ। जब हमने ओपन सर्जरी हमारी हुई है अगर, या हमारी लेजर सर्जरी हुई है, तो उसके नेक्स्ट डे से ये एक्सरसाइज हमें स्टार्ट कर देनी है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर हमारा Ksharasutra का ट्रीटमेंट चल रहा है तो Ksharasutra का ट्रीटमेंट पूरा हो जाने के बाद इसको स्टार्ट करनी है, क्योंकि जब Ksharasutra का ट्रीटमेंट चल रहा होगा वो उसने काटा ही नहीं होगा, जब वो कट जाएगा, ओपन वुंड हो जाएगा, उसके बाद आपको जरूरत पड़ेगी मसल्स पावर को वापस से रीगेन करने की। तो Ksharasutra जब आपका प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाए, जब धागा पूरा काट के बाहर आ जाए, उसके बाद आपको ये करनी है। और लेज़र और ओपन सर्जरी के अंदर नेक्स्ट डे से इसको स्टार्ट कर देनी है। दिन में 200 बार करनी है, चाहे 100-100 करके करिए, चाहे 200 बार एक बारी में कर दीजिए, चाहे 50-50 करके करिए, लेकिन ये आपको करनी है। और 3 साल तक रिकमेंड की जाती है कि सर्जरी के बाद 3 साल तक आप इसको करिए, तब जा कर के आप प्रॉपरली पहले जैसी पावर जो है उसको पा सकते हैं। नहीं तो कहीं ना कहीं जिसकी भी सर्जरी हुई है वो जानता है, कितना भी आप कोशिश कर लो, ठीक है मोशन रोक पा रहे हो सारी चीज़ें, लेकिन कहीं ना कहीं पहले के मुकाबले जो हमारी टोन मसल्स टोन रहती है स्पिंचर मसल्स की, वो वीक हो ही जाती है। मेरे साथ भी है, ऐसा नहीं है कि कहीं भी निकल जाता है मोशन या कुछ हो जाता है, लेकिन एक जो रोकने की कैपेसिटी होती है वो कहीं ना कहीं पहले के मुकाबले कम हो जाती है। तो आपको क्या करना है, आपको कीगल एक्सरसाइज करनी है। और कीगल एक्सरसाइज कैसे करनी है वो मैंने आपको बता दिया है। स्कूल में अगर आपने डंडे खाए होंगे प्रिंसिपल से, तो जैसे हम टाइट कर लेते हैं हमारे बम को एकदम से, वैसे टाइट कर लेना, अंदर की तरफ खींचना है, सांस नहीं रोकनी है। वापस से समझिए, बम को खींचना है। बैठे बैठे देखिए ये मैंने कर दिया, अब एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके आप खड़े खड़े भी कर सकते हैं, लेटे लेटे भी कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं, कोई टाइम पीरियड नहीं है, सुबह शाम दोपहर कभी भी कर सकते हैं। तो प्लीज़ इस टाइप का कमेंट ना करें। और इसके अलावा दोस्तों <clears throat> ये तो हो गई कीगल एक्सरसाइज के बाद। इसके अलावा मैं बात करूंगा क्षार सूत्र पे। दोस्तों मैं कल वहाँ था, एक भाई आए हुए थे हमारे, मैंने उनको खुद पर्सनली चेक करवाया और मैं क्या बताऊँ, आंखों देखा हाल, मतलब रूह काँप जाती है कभी कभी तो ऐसे ऐसे केस देख करके। कल अजय जी का भी हुआ ऑपरेशन, मैं बात का वीडियो कवर नहीं कर पाया क्योंकि मेरी ट्रेन थी और मेरे को लेट हो रहा था काफ़ी ज़्यादा और वहाँ से काफ़ी दूर था रेलवे स्टेशन, इस वजह से मुझे निकलना पड़ा। अजय जी की तबीयत एकदम ठीक है, वो एकदम स्वस्थ हैं। सुबह मेरी उनसे बात हुई, कल शाम को भी उनसे बात हुई और काफ़ी अच्छे से उनका ऑपरेशन हो गया था। ऑपरेशन हुआ जब तक वो बाहर आए थे ओटी से, जब तक मैं वही था, फिर मैं निकल गया था, पर मैं वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिल पाया। अभी मैं वापस जाऊंगा तब उनको कवर करूंगा। अभी तीन दिन के लिए उनको एडमिट रखा है क्योंकि उनका कॉम्प्लिकेटेड केस था, उनके टेस्टिस तक पस चली गई थी, इस वजह से उनको तीन दिन के लिए एंटीबायोटिक्स दी जाएगी और उनको एडमिट रखा हुआ है, उनके कैथेटर डला हुआ है, वो निकलेगा, उसके बाद उन्हें वहाँ से डिस्चार्ज मिल जाएगा। वो वहीं पर ही रह के उन्हें रेंट पे रूम ले लिया, अपनी ड्रेसिंग करवाएंगे क्योंकि उनका केस थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, दो सर्जरी ऑलरेडी वो करा चुके हैं, काफ़ी ज़्यादा परेशान है, तो वो वहीं रह के अपना इसका इलाज करवाएंगे और जल्द ही वो स्वस्थ हो जाएंगे। मैं दिल से दुआ करता हूँ कि वो जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाए। इसके अलावा दोस्तों क्षार सूत्र क्यों नहीं कराना चाहिए, मैं उसके लिए आपको बता रहा था। क्षार सूत्र जो मैंने कल केस देखा, नाम नहीं लूँगा भाई का, भाई शादीशुदा है, छोटे बच्चे हैं, लेकिन मैं क्या बताऊं भाई, डेढ़ साल हो गया उनको क्षार सूत्र कराए हुए और ऐसी हालत कर दी है, जो गुद्दा द्वार होता है ना वो ऐसा हो गया है, ऐसे टाइट रहता है लोगों का, सबका ऐसा रहता है नॉर्मली, और उनका गुद्दा द्वार इतना बड़ा हो गया है, ऐसे खुला रह गया है, उसके अंदर फिंगर हाथ सब ऐसे ही जा रहा है, ऐसे ही आ रहा है, मोशन सब ऐसे ही आ जाता है। उनकी जो स्पिंचर मसल है वो पूरी काट दी गई है। डॉक्टर ने बोला ये लाइफ टाइम सही नहीं हो सकती, एक्सरसाइज भी अगर करे तो भी उससे उन्नीस बीस अट्ठारह बीस सोलह बीस का फ़र्क आ जाएगा, बाकी पूरा कुछ कवर नहीं हो पाएगा। लाइफ टाइम वो कर दिया ख़राब, जो कुदरती चीज़ थी उसको ख़राब कर दिया है। और अभी तो ऑपरेशन भी उनका हो सकता है, नहीं हो सकता है, उनके अभी इतनी ज़्यादा दिक्कतें, अंदर पस भी बलगम जैसी पस हो रखी थी। मैं खुद पर्सनली वहाँ चेक करवा रहा था खड़े होके, और काफ़ी ज़्यादा मतलब केस आप देख लो ना, मतलब क्षार सूत्र जो आप लोग कमेंट करते हैं क्षार सूत्र करा लो बेस्ट ट्रीटमेंट, ये देखिए आप ठीक हो गए, अच्छी बात है, मैं मना नहीं कर रहा, क्षार सूत्र से सही होता है, सिंपल केस सही होता है। क्षार सूत्र वाले कहीं से भी करवाओ, क्षार सूत्र के भी स्पेशलिस्ट होते हैं, डॉक्टर होते हैं, उनसे करवाएं। बंगाली के चक्कर में ना पड़े, वो भाई ने बंगाली से कराया और वो कराने के चक्कर में उसका ये हाल हो गया। बंगाली से कर रहे हैं बंगाली ठीक, मना नहीं कर रहा मैं, आप होए होंगे, हो सकता है मेरा जो वीडियो देख रहा है वो किसी बंगाली से ठीक हुआ हो, लेकिन वो क्या, उनका क्या जिनका केस ख़राब हो गया। मैं तो हमेशा उन सभी पेशेंट की वीडियो शुरू से डालता हूँ, पहले दिन से डालता हूँ, मुझे नहीं पता वो सही होंगे नहीं होंगे, लेकिन आप साम, आपके सामने है जो है हकीकत सबके सामने डालता हूँ। ऐसा नहीं है जो सही हो गया उसका वीडियो डाल रहा हूँ, जो सही नहीं हुआ उसका वीडियो छुपा रहा हूँ। मैं तो जो वीडियो बनाने को रेडी है उसका हर किसी का वीडियो शेयर करता हूँ, उससे लोगों को एक दूसरे की मदद मिलती है, एक दूसरे की हेल्प होती है। तो मेरा यही कहना है दोस्तों कि बस आप क्षार सूत्र करने से पहले एक हज़ार बार सोच लीजिए। बिल्कुल ऑपरेशन में तो सिर्फ पैसा जाएगा, टाइम जाएगा, थोड़ा आपका आ, हो सकता है स्ट्रेस आ जाए, डिप्रेशन आ जाए, लेकिन क्षार सूत्र में तो लाइफ के साथ खिलवाड़ हो सकता है। अगर आपने गलत जगह से करवा लिया किसी बंगाली से तो बहुत मुसीबत हो सकती है। क्षार सूत्र करवाएं, स्पेशलिस्ट डॉक्टर जो क्षार सूत्र के हैं उन्हीं से करवाएं। मेरे वीडियो को ध्यान से सुनिए, ध्यान से समझिए जो मैं कह रहा हूँ। क्षार सूत्र आपको करवाना है तो ढंग के डॉक्टर जो स्पेशलिस्ट हैं उनसे ही करवाएं, ठीक है। और ये जो बंगाली के चक्कर में पड़ के वो भाई की एक लाख रुपए से ज़्यादा ले लिया और उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। चलो लाख रुपए तो फिर आ जाएंगे, पैसे की कोई टेंशन नहीं है, पैसा तो आदमी फिर कमा लेगा, लेकिन उसका क्या जो उसका ज़िंदगी भर उसको लेके चलना है, उसकी पूरी स्पिंचर मसल्स ख़राब करके रख दी है। डेढ़ साल से उसके घाव नहीं भरे हैं, पता नहीं कितने धागे डाल मारे हैं। छः महीने तक उसका ट्रीटमेंट करा था भाई का, इतना बुरा हाल करके रख दिया है। डेढ़ साल से उसके घाव नहीं भर पा रहे हैं और ब्लड ब्लड इतनी चीज़ें, मतलब आप देख नहीं सकते, मैं जो बयान भी नहीं कर सकता, इतना बुरी स्थिति थी भाई। अभी तो क्लोनोस्कोपी और उनके अलग अलग पता नहीं बहुत सारे टेस्ट होंगे, उनकी जड़ पता करने की कोशिश करेंगे कि ये हो क्या रहा है उनके साथ, ऐसा हो क्यों रहा है। ट्रीटमेंट की तो बहुत बात की बात है, ट्रीटमेंट करेंगे तो उनका जो बच्चा कुचा पाँच दस परसेंट पंद्रह परसेंट बीस परसेंट मुश्किल से जो बचा हुआ है टोन अपना स्पिंचर मसल की, वो भी चली जाएगी। तो अभी तो ऑपरेशन करने में भी बहुत बड़ा रिस्क है। तो बस मैं यही कहूँगा, भगवान उनको भी जल्द से जल्द स्वस्थ करे और इस बीमारी से छुटकारा दिलाए। इसके अलावा मेरा उद्देश्य यही रहता है कि आप लोगों को सही गाइडेंस मिले, इसलिए बार बार कहता हूँ भाई इलाज सोच समझ के ढंग से अच्छी जगह से कराएं, कोलोरेक्टल सर्जन से कराएं। कोलोरेक्टल सर्जन भी जो फिस्टुला के अंदर डील करते हो, फिस्टुला के केस को रोज़ हैंडल करते हो, तो उनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस रहेगा, उनसे ही कराएं, ठीक है। बाकी आपको जहाँ सूटेबल लगता है वहाँ से कराएं। मैं ये नहीं बोल रहा फलाना जगह से कराओ या फलाने से मत कराओ। कोई मेरे से पूछता है बॉम्बे में कहाँ से कराएं तो मैं वहाँ से बता देता हूँ। कोई पूछता है लखनऊ में कहाँ से कराएं तो मैं वहाँ से बता देता हूँ। कोई पूछता है चंडीगढ़ में कहाँ से कराएं तो वहाँ से बता देता हूँ। कोई पूछता है दिल्ली में कहाँ से कराएं तो वहाँ से बता देता हूँ। कोई पूछता है गुवाहाटी में कहाँ से कराएं, तो मैंने सारे डॉक्टरों के बारे में जो भी मैं सिटीज़ के नाम ले रखा हूँ बता रखे हैं। जयपुर के इवन जयपुर के अंदर भी मैंने डॉक्टर के बारे में बता रखा है। तो आपको जहाँ सूटेबल लगता है, क्योंकि इसमें असली पैसा जो लगता है ना भाई, वो बाद में लगता है। ऑपरेशन का तो एक बारी का लग गया जो लग गया आदमी करके लिया, आना जाना रहना खाना पीना ड्रेसिंग ये सब का पैसा भी लगता है, वो भी सोच के चलिए।
कौन कहाँ से सही होगा ये तो ऊपर वाले ने लिख के रखा हुआ है, अपनी अपनी किस्मत है सबकी, कह नहीं सकते। नहीं है सही होने वाला तो अगर वर्ल्ड के बेस्ट डॉक्टर भी आ जाएं, अगर उसकी किस्मत में नहीं है सही होना तो नहीं हो पाएगा। मैं किसी को डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ या कोई नेगेटिव बात नहीं कर रहा हूँ, बस मैं यही कह रहा हूँ कि आप ज़्यादा सोचिए नहीं, ज़्यादा चिंता में ना जाए। मेरे पास रोज़ फ़ोन आते हैं, रोज़ पेशेंट इतना ज़्यादा चिंता में चले जाते हैं, इतना डिप्रेशन में चले जाते हैं। भाई इतनी टेंशन ना लो, ठीक है बीमारी गंभीर है, सब कुछ है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि तुरंत ही कोई मौत आ रही है, तुरंत ही कोई अपना दिक्कत हो रही है। इससे भी बुरी बुरी बीमारी है। हालांकि ये बीमारी ऐसी है कि आदमी ना खाने का रहता है ना जाने का रहता है। तो अपने अपने कर्म है भाई, मेरे भी थे, लिखी हुई थी तो मैंने भुगता, दर्द भी झेला, सारी चीज़ झेली, सबको झेलना पड़ रहा है, सबका अपना अपना दर्द है। मैं अभी संतोष का हुआ है, मैं बता नहीं सकता। मैंने उसकी ड्रेसिंग देखी थी ना, मैं सीरियसली कह रहा हूँ, आप लोग ड्रेसिंग नहीं देख सकते, ऑपरेशन तो छोड़ो, आप वो ड्रेसिंग देख लो ना तो आप बाहर निकल जाओ। भाई बहुत लोग बहुत दर्द झेल रहे हैं, बहुत तकलीफ में हैं। भगवान ये बीमारी किसी को ना दे। मैं तो कहता हूँ मेरा वीडियो कोई देखे नहीं, किसी को ज़रूरत नहीं पड़े देखने की, जो जिसके हो गया है उसको दिख जाए तो अच्छी बात है, उसकी मदद हो जाएगी। लेकिन भगवान ये बीमारी किसी को बढ़ाए नहीं, बढ़ेगी नहीं तो फिर वीडियो को देखेगा नहीं। अच्छी बात है भाई, मेरे को कोई मेरा वीडियो दिखाने में या वीडियो चलाने व्यूज़ के अंदर कोई वो नहीं है मेरा मोटिव। मेरा मोटिव है बस ये जो बीमारी जिसको हो रखी है वो गलत जगह ना फंसे, ढंग से कराए। शाह सूत्र के लिए मैं फिर कह रहा हूँ, मैं उस भाई का अगर ऑपरेशन हुआ तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, इतनी बुरी कंडीशन थी, बहुत बुरी। मैं खुद मतलब है ना दो घंटे तक तो मेरे दिमाग के अंदर वही चलता रहा और मैं खुद टेंशन के अंदर आ गया था, ये देख लो। तो बस मैं यही कहूँगा भाई, अपना अपना ध्यान रखें, अच्छा खाएं, फाइबर डाइट लें, पानी पिएं, इसबगोल डेली लें। इसबगोल के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसबगोल लेते रहें, मैं भी डेली लेता हूँ। लाइफ टाइम खाना है, कुछ भी नहीं होगा, कभी कभार छूट जाए चलेगा, कोई टेंशन की बात नहीं। ऐसा नहीं है तीन सौ पैंसठ दिन ही खाना है, तीन सौ पैंसठ दिन में से डेढ़ सौ दो सौ दिन भी खाओगे तो रोटेशन बैठा रहेगा शरीर का फाइबर का, ठीक है। सबका अपना अपना शरीर है, इसबगोल खाने से ज़्यादा ही मोशन लूज आ रहा है तो आप थोड़े दिन बंद करके एक दिन छोड़ के एक दिन भी ले सकते हैं, दो दिन छोड़ के एक दिन ले सकते हैं, वो आपकी अपने अपनी बॉडी टाइप के ऊपर है। बाकी जो बाकी डाइट उसके साथ ले रहे हैं उसके ऊपर है। समझ रहे हैं दोस्तों मेरी बात को? आप सब थोड़ा थोड़ा अपना अपना ध्यान रखिए। रिकरेंस का भी बहुत, आज ही एक फ़ोन आया था ढाई साल बाद भाई के, फिर रिकरेंस हो गया है, वो बहुत ही ज़्यादा टेंशन के अंदर थे। तो रिकरेंस कब किसके होगा पता नहीं है। मेरी म्यूकस, हाँ एक क्वेश्चन कमेंट आया था एक भाई का कि म्यूकस क्या होता है। म्यूकस जैसे हमारे मुंह में लार होती है ना, ये दिख रही है लार होती है मुंह के अंदर जो, उसी प्रकार से हमारी एनस के अंदर भी लार टाइप रहती है, उसको म्यूकस कहते हैं। वो एनस के अंदर कुदरती बनती है। तो जब हमारा ऑपरेशन होता है तो हमारी थोड़ी मसल्स जो मैंने बताया लूज़ हो जाती है, तो उसकी वजह से वो म्यूकस भी बाहर आज आने लग जाता है। तो धीरे धीरे जब ऑपरेशन एमआरआई रिपोर्ट मेरी ओके आ गई थी, कनेक्शन कट चुके थे, तो पस का आने का सवाल नहीं उठता है। पस मेरी बन नहीं रही थी, पस और कुछ आ नहीं रही थी, वो जो आ रहा था म्यूकस था। तो वो धीरे धीरे एक्सरसाइज भी मैं कर रहा था, हालांकि रेगुलर नहीं कर पाता हूँ मैं भी, जब भी कभी कभार टाइम मिल जाता है। मैं बेसिकली खड़ा रहता हूँ जब करता हूँ, खड़े होकर ज़्यादा कंफर्टेबली हो जाती है। और जब मेरे को याद रहता है तो मैं कर लेता हूँ 200 बार तो हालांकि मैं भी नहीं कर पाता, लेकिन हाँ बहुत लोगों ने करी है। डॉक्टर एडवाइस करते हैं सबको करनी चाहिए। मैं नहीं कर रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं है आप नहीं करो कि मेरे को ज़रूरत नहीं है अभी ऐसी। मेरी स्पिंचर्स एकदम टाइट है, ओके है। और बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मैं बस यही उम्मीद करूँगा जिसकी भी ये बीमारी है सब इस बीमारी से जल्द से जल्द पीछा छूट जाए, छुटकारा मिले, भगवान सबको जल्द से जल्द आराम दे। और इफ्तार जी को बहुत बहुत धन्यवाद, उन्होंने तो मेरे सही होने की खुशी में लड्डू ही बांट डाले। तो इफ्तार जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। उन्होंने मेरे को बोला था, अभी नहीं बोला था, उन्होंने मेरे को पहले ही बोल रखा था जब मेरा ऑपरेशन हुआ था, कमेंट आते रहते थे, उन्होंने कमेंट में लिख के डाला था कि अगर आप ठीक हो गए तो मैं लड्डू बांटूंगा पूरे गांव में। और मेरे ठीक होने की खुशी में उन्होंने लड्डू ही बांट दिए। मैं कुछ फ़ोटोज़ और वीडियोस हैं ये भी शेयर कर रहा हूँ। ये देखिए इफ्तार जी की गांव की है, ये इफ्तार जी हैं और इन्होंने पूरे लड्डू बांट दिए हैं।
ये हमारे यहाँ के बच्चे हैं, ये लड्डू खाते हुए और ये मजे ले रहे हैं।
देखिए
ये लड्डू खा कर बहुत दुआ है। सानू भाई ये मेंबर हैं, प्रतीक भाई ये मेंबर हैं और ये प्रतीक भाई की खुशी में लड्डू बांट दिए हैं, जो कि हमारा वादा।
तो ये हमारे इफ्तार जी हैं जिन्होंने लड्डू बांट दिए गांव में मेरे ठीक होने की खुशी में। तो इफ्तार जी बहुत बहुत धन्यवाद और भगवान आपको अच्छी सेहत अदा करे। ठीक है भाइयों, इस वीडियो में इतना ही, ज़्यादा लंबी हो जाएगी फिर आप बोर हो जाएंगे। तो मिलेंगे जल्दी कल नेक्स्ट वीडियो में, और जब तक आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।